इंसान चाहे जितनी भी तरक्की कर ले, चाहे जितने भी बुलंद ओदे पे फाइस हो जाए, मगर उसे कीमती, उसका बुलंद मरतबा नहीं, बलके उसका अपने जिस्पात पे काबो पाना बनाता है, जिसे emotional management भी कहा जाता है, आईए, आज देखते हैं कि emotional management को हम सीरत नभी से कैसे सीख सकते हैं, इस मौज़ू पर आज हमारे साथ शरीके गुफ्तबू हैं, मारूफ शक्सियत, परफेसर रफरफ साहब, तो आएए, इनी से जानते हैं कि हम अपनी जिन्दगी में emotional management को कैसे ला सकते हैं, जी परफेसर साहब, एक बड़ा गहर रवायती सा जवाब दूँगा, बात आपको बहुत अच्छी तरह से समझ आ जाएगी, एक शखस किसी के वालिद को आते हुए देखता है, आपकी एक फ्रेंड है, आप उसे कहती हैं कि तुम्हारे वालिद साब आ रहें, तो वो उसकी फीलिम्स जो हैं व वो आपके जजबातों एसासात को एक शकल देते हैं, अज़रत अली ने जो बड़ी खुबसूरत वात फरमाई है कि इनसान को चाहिए कि अपने ख्याल के बारे में मौतात रहें, ख्याल इल्फास में ढलते हैं, और इल्फास जो हैं उसको अमल पर उभाडते हैं, जिसमें उसकी फीलिंग्स और इमोशन जो हैं, ये जानवरों में भी होते हैं लेकिन बड़े लिमिटेड होते हैं, और उनको उसके एक खासियत है कि वो उसके एक तो ज्यादा होते हैं और फिर वो उनको कंट्रोल कर सकता है, उसमें ये एक फर्क होता, तो अपने अंदर पैदा हो दोड़ने वाली किसी भी सोच को आप जिब उसका इसार करते हैं, तो वो लफ्स जजबात के बगर बे-माइनी से होके रह जाते हैं। जी बलकुल, इसी के साथ ही हम सवालात का सिलसला भी शुरू करते हैं, क्योंकि बहुत से नुजवान हमारे साथ हैं, बहुत से सवालात के साथ, जी पहला सवाल कौन करना चाहेंगे? मेरा नाम अब्दूला मुनीर हर, मैं पंजाबी उनिवेस्ट्री का स्टूडन्ट हूँ, मेरा आप से एक सवाल है कि गुसा भी एक जजबा है, तो इसकी कीमिया, इसकी केमिस्ट्री क्या है, इसके बारे में आप अगर एक्स्प्लेइन कर दें थोड़ा सा, थेंक यू इन्सानी इमोशन जो हैं, बलकि इमोशन की जो डेफिनेशन है, उसमें एंगर सबसे पावरफुल इमोशन है, जो तमाम इमोशन पर गालिब आ जाता है, अब इसकी केमिश्वी क्या है, यू विल बी शॉक्ट्री के एक लहर जब हमारे अंदर गुस्प्से की पैदा होती है, किसी चीज़ पे गुस्प्से का एक एक एहसास पैदा हुआ, और हम उसका जब इसहार पे आते हैं, इवन अगर इसको दबा भी जाते हैं, तो क्या होता है, हमारी बॉडी में इतने टॉक्सिंज पैदा होते हैं, कि उनको नैचरल वे में रिलीज होने में तीन दिन हो जाती हैं, पुराने वक्त की बुड़ी ओरते हैं, जिन्होंने किसी स्कूल, कॉलेज, यूनिवस्टी में कुछ नहीं पढ़ा था, मेडिकल साइंस की कोई एजूकेशन नहीं थी, वो मना किया करती थी बहु को कि अगर या बेटी को वो घुसे में है तो चोटे बच्च जाती है, कुछ की कम हो जाती है, तो आपका बैलनस आउट हो जाता है, और इसमें सबसे बड़ा मुक्सान जो होता है, कि वो आपकी बॉड़ी में ऑक्सीजन जो है, वो ये एकदम से कम कर देता, इस्लाम ने गुसे को आग कहा है, तो ये वाकई आग है, जी, तो अगला कौन करना चाहेंगे, तो मेरा नाम तारिब रिफट है, और मैं पंजाबी निवरस्टी से हूँ, तो ये एक टर्म का हमने सुना हूँ है, विच इस ओना इस EI, बट उसकी अगर आप उसको थोड़ा इसक्राइब कर देंगे, इसको अगर आप उसको थोड़ा इसक्राइब किया, और ये इसलाम के कॉंसेप्ट सबर, यानि उसने 20 साल लगाए, 1980 में उसने तजरुबा शुरू किया, सन 2000 तक 20 साल तक मसलसल रहा, बलके मैं चाहूंगा कि इसकी थोड़ी सी वजाहत कर दूँ, बहुत ही आहम चीज़ है, इमोशनल मैनेजमेंट के हवाले से, उसने 6 स चाहेंगी, और जो नहीं, जो खाना चाहें, वो खा सकते हैं, वो देखेंगे टीचर्स और डॉक्टर साहब बार चले गए, अंदर कैमरे लगा दिये गए, तो उन बच्चों को स्टड़ी किया गया, कुछ बच्चों ने इमीजेटली खा ली, कुछ ने कुछ देर के रहा, 20 साल के बाद हर बच्चा एवरिजली, 26 साल का हो गया, शादिये हो गए, अपने जॉब्स में, बिजनस में सेटल हो गए, जिन बच्चों ने मैशमेलो इमीजेटली खाली थी, उनकी निस्बत वो बच्चे जिन्हों ने आखिर तक नहीं खाई थी, वो इंतहाई काम उन्याब थे, एक्स्ट्रीम पे थे दोनों, तो इट मीन के जिनका सेल्फ कंट्रोल था, उन्हों ने अपने आपको रोक लिया, उसके उपर फिर 2000 में डॉक्टर डैनियल गोलमैन ने इमोशनल इंटालिजेंस का इलम दुनिया को दिया, आज वो जितनी बियोक्रेसी है और इमोशनल मैनेश्मेंट, आई, ई, आई, की, वो एक लफ्ज में उससे ज्यादा अच्छी बियान किये, सिर्फ एक लफ्ज ने उससे बहुत ज्यादा अच्छी बियान किये, वो पूरी तफसील का तो वक्त नहीं है, उसमें मेरी यूट्यूब पे दो वीडियोस हैं, वो पुतर सबर कर, इसे अल्ला पूछेगा, आखर अल्ला भी तो है ना, अर्बी में सबर का मतलब ये बिलकुल नहीं है, अर्बी में सबूरा, उस पत्थर को कहते हैं, जो कश्टी में रखा जाता था जब तुफान आता, यानि बैलन्स आउट होता, तो उसकी पोजिशन चे को, या रुक जाना किसी ऐसे काम से जो करने की आप कुद्रत रखते हैं, आप एक काम कर सकते हैं, आप से मैं बदला ले सकता हूं, नहीं लेता, ये सबर है, मैं आपका करी कुछ नहीं सकता, तो ये सबर नहीं है, ये बेबसी है, तो इसलाम ने जिसको एक लफ़ में बयान नहीं किया तो जजबात का मु eliminate कंट्रोल अपने पास रखना हम घुसे में जो सबसे बड़ी गलती होती है वह हम अपना remote कंट्रोल दूसरे के हाथ में के दे दे देते हैं पर दूसरा जैसे चाहता है कि हमें वह इन्स अश्तेमाल करता है थर्मा मीटर और थर्मो स्टैट की टर्म्स आपने सुनी हैं थर्मा मीटर क्या करता है थर्मा मीटर जो है वो महाल से कंट्रोल होता है आप इसको जहां रखेंगे वो नीचे या उपर जाना शुरू हो जाएगा थर्मो स्टैट क्या करता है वो महाल को कंट्रोल करता है आप उसकी मदद से अगर एसी का है तो कम कर दें या ज्यादा कर दें आपके कंट्रोल में होता है तो इसलिए बराकरम ठर्मोस्टेट बने थर्मा मीटर ना बने वरना आप बिल्कुल ही मीटर हो जाते हैं बुर्कुल दुर्स जी अगला सवाल कौन करना चाहेंगे मेरा नाम निम्रा है और मैं पंजाब यूनिवस्टी से हूँ मेरा एक सादा सा सवाल है जिस तरह अभी आपने पहले बताया था विपजय करने वाले शुक्स होता है उसके उदर एक टॉक्सिस हो जाते है एक केमिकल तो जो अपिज़ 스सके और रहता है तो क्या उस पे अफेक्ट रते है उनपर। को गुशा करते है यह इए डैक्ट करता है के सिटुएशन क्या है देखिए दफ्तरों में जो आफिसर्स को मैनेजमेंट सिखाता हूँ जब आफिसर्स अपने सबाडिनेट पर उसा कर रहे होते हैं तो बीट पीप किसका शूट कर रहा होता है उसका अपना कर रहा होता है nervous system किसका खराब हो रहा होता है उसका अपना हो रहा होता है वो तो over the period of time दो चार दफा सुनके आदी हो जाता है और मेरी तरफ बड़े ध्यान से देखिएगा आप लोग तो बच्चे हैं ना इंशाला जब आप अपनी practical life में जाएंगे बड़े अफसर बनेंगे आप तो जब आप इस किसी आफिसर को कहेंगे ओई सब कुछ समझ आ गया है यह सर अपनी नोटिस क्या हुआ है उसने सर यूं हिला ज़िए वो जर्रा बराबर परवा नहीं करता उसका जतना तकलीफ पहुंचती है वो आपको होती है उससे एफेक्ट होगा एक दफ़ा एक शखस आया वो अपने शागिर्दों के साथ बैठा था तो आने वाले शखस ने बहुत शदो मत से उससे गुस्से से गालिया दी उसके शागिर्द मारने के लिए दोड़े तो उन्होंने उसको रोक लिया अब वो शखस गालीय देके चला गया तो उन्होंने कहा उसस्ताथ साथ उन्होंने आपकी टोहीन की इतना अप पर घुस्सा किया इतना वो आप चिलाया गालीय दी तो आपको बुदा नहीं लगा कहते हैं बहुत लगा तो फेर आपने उसे कुछ कहा नहीं ना हमें कुछ कहने दिया तो कहने लगी एक बात तो बताओ अगर कोई शक्स आपको कोई चीज दे अगर आप ले लें तो वो तो आप हो गई अगर आप ना लें तो वो व वा बस किस के पास जाती है वो चीज उसी के पास वापस चली जाती है उसने मुझे गालियां दी मैंने रियक्ट नहीं किया तो वो किसके पास चली गए आप देखिए कि जब आप गुसा करते हैं तो आप नॉर्मल स्टेट में नहीं रहते हैं तो इसलिए हमेशा इसी में आप मैं एड कर देता हूं कि जब भी कोई आपको और आपके जजबात को थेस्ट लगे और आपके एमोशन जो हैं वो हर्ट हो तो जब आपके साथ ऐसी सिचुएशन आए तो हमेशा रियक्ट ना करें रिस्पॉंड टू दा सिचुएशन करें यही ई-आई का करक्स है वेरी राइड सारी यहां मैं एक सवाल करना चाहूंगे कहते हैं जब दिल का मौसम अच्छा हो तो सारे मौसम अच्छे लगते हैं तो बात तो आगई जजबात की ऐसा क्या किया जाए कि थ्रू आउट हमारा जो दिल का मौसम है वो अच्छा रहे हैं अपनी खाहशात और तमनाओं को जतना मुख्तसर रखेंगे आप मुएसर को जतना मुएसर कर लेंगे जतना जो आपको हासल है उसके उपर अगर आप खुश हो जाएंगे उसमें खुश रहना सीख लेंगे तो आपके दिल का मौसम हमेशे अच्छा रहेगा आपको रिग्रेट नहीं आएगा मैं उसकी जाती मिसाल हूँ मैं उमर के इस हिस्से में भी कोई रिग्रेट नहीं है मुझे मेरे दिल का मौसम बहुत अच्छा है सुबो शाम किसी वकत भी अगर कोई थोड़ी बहुत हलकी सी गरम हवा आती है तो अगले लुगे इतना खुबसूरत जहुंका आता है कि वो मुझे पहले से जादा पुर सकुन कर देता है तो अपनी स्लाहितों पे इतबार करें अपनी नियत को अच्छा रखें और सच मुझे आपको एक बहुत बड़ी बात बताओं यह मैंने अपने आप पे प्रैक्टिकल करके देखा है आप दूसरों के बारे में सिर्फ अच्छा सोचना शुरू कर दे आपका दिल का मौसम अच्छा नहीं एक्जम्पलर ही हो जाएगा इंतहाई अच्छा हो जाएगा और फिर कभी उस पे खिजा नहीं आएगी क्यों इसलिए कि वो जो औरों के लिए रखते हैं प्यार का जजबा वो लोग कभी तूट के बिखरा नहीं करते हैं अगला सवाल कौन करना चाहेंगे सर मेरा नाम सिद्रा अबास है और मैं डेपार्टमेंट अफ जेंडर स्टडीज पंजाब इनुवस्टी की स्टूड़न हूँ सर मेरा क्विस्चिन आप से एकडेमिक पॉइंट अफ व्यू से है जैसे के कोविट सिच्वेशन इस ओन गॉइंग और सारे स्टूड़न्स घर पे हैं ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं जैसे उस्ताद होता है आपका टीचर वो स्पिर्च्वल हीलर होता है तो वो अपने टीचर से सीक्ते आगे यकडीमी में, स्कूल में युनिवरसटी, अकॉलिजेस, की सी भी जगा में तो आप यूध को क्या मेसेज देंगे कि उपनी एमोशनल इंटैलीजन्स को कैसे इनहेंस कर सकते हैं, ये मिनटें़ कर सकते हैं आपका सवाल जो है गिर्द घूमता है कोविट के कोविट ने इन इट सेल्फ जो एक डिप्रेशन की कैफियत पैदा की है और डिप्रेशन के साथ-साथ इंग्जाइटी भी कर दी है इस सिच्वेशन में हमारे स्टूडन्स जो खास तर पर पाकिस्तान के हैं वो इस चीज़ के आदी नहीं थे आउनलाइन के जो उन्हें सारे का सारा आउनलाइन आना पड़ गया वो दोश्टों से मिलना बैटना बातें करना टीचर के साथ बांडिंग जो डिवेलिप हुई ह होती है अपनी बात उससे करना वो चीज़ बिलकुल नहीं रही तो नो डाउट उसका एक एफेक्ट है फिर आपका जो सरक्म जो सरक्मस्टांसिज हैं वो भी किस तरह का होता है टीचर भी अपने घर में काम कुछ कर रहा है और वो आपके साथ बरहराश्ट नहीं है तसकी बिजाए उसका लाइब आने की बिजाए तस्वीर आ रही है आप भी इसी तरह किसी और मस्रूफियत में है तो वो लर्निंग उतनी बेहतर नहीं होती तो उससे क्या होता है कि आपका डिप्रेशन और बढ़ता है और इंग्जाइटी जो है कि आने वाले वक्त की सोचें आ आपको री प्रोग्राम करना होगा गुसे को कंट्रोल करना इमोशन को कंट्रोल करना एंगर मैनेशमेंट में सबसे ज़्यादा जरूरी है चुके एंगर जो है वो एक नेगेटिव एमोशन है और बुछी तरह से मसाइल लेकर आता है हमारी NLP जो है Neural Linguistic Programming वो प्रोग्रामिंग और री प्रोग्रामिंग जो है उसके ओपर हमें बहुत ज्यादा एंफिसिस करती है तो आपको अपने जो डेली रूटीन है उसको ज्यादा हेल्दी बनाना होगा ज्यादा हेल्दी बनाने के लिए ये है कि फिजिकल तरफ आएंगे क्योंके Mental activity तो आप किताबें पट रहे हैं, online classes ले रहे हैं, लोगों से फोन पर बातें कर रहे हैं, तो इसलिए जब आप स्कूल कॉलेज उनिवस्टी जाते हैं तो आप एक किनारे से दूसरे सिरे तक जा रहे होते हैं एक block से दूसरे block तक class hackend करने हैं, दस लोगों से बात भी करने हैं आनलाइन में एक खतम हुई है तो दूसरी आ जाती है इदर से हमी कहती है कि ये सबजी बना दो वो कर दो या बजार से फलान चीज ले आओ तो उसमें जो आपकी डिस्टर्बंस है उसमें अपना एक तु मैनेजर से पहले बताए कि अपना रिमोट कंट्रोल अपने पास रखें दूसरा फिजिकल एकजर्शन उसको बहुत ज्यादा हिस्सा दे तो आपकी कंपरिटिवली ये जो कोवर्ड में डिप्रेस होने की और लेस्ट लर्निंग की जो बात है वो बहुत हद तक ठीक हो जाएगी बेशक जी अगला सवाल कौन करना चाहेंगे असलाम अलेकुम जी, डॉक्साब मेरा नाम मौसिन अली है और पंजाब यो सी से तालोके मेरा असलाम मेरा सवाल ये है कि जिस तरह हम फीलिंग्स और इमोशन्स की बात कर रहे हैं तो इस्लाम में इसका क्या कॉंसेप्ट है अबादात के हिसाब से हम किस तरह उसको देखते हैं इसलाम के पॉइंट अव्यू से एंगर मैनेशमेंट में साइंस बहुत ज़्यादा तरक्की करके जहां जा सकी है वो यह है कि गुसा जो है उसको पी जाना साइकालोजी कहती है कि यह ठीक नहीं है इसके एफी अच्छे एसरात नहीं आते और इसलाम आपको गुसे को पीने का हुकम देता है अब यह जिनों ने काज्चम का मतलब कजामत गुसा पीने के अमल को कहते हैं यह जो तसवर दिया है जिनोंने तरुछमा इसका पीना किया है ये तो आप उनसे पूछें कि उन्होंने ऐसा क्यों किया कजामत जो है चुके अर्बी का लफज है काजमीन ना वाल काजमीन हुसा पीने वाले तो इसका मतलब होता है उसको चैनलाइज करें जो आपके अंदर नागेटिव और स्ट्रॉंग मोशिन डिवेलप हुए हैं उनको आप उस ताकत से अच्छा काम लेए आपको पता है नहीं हुस्से में आपकी ताकत जिसको पंजाबी में कहते हैं उन्हों बड़ा चाले चाड़ गया वो इतना ज्यादा अपने आपसे बाहर हो गया वो तो किसी के काबूम में नहीं आ रहा था उसको कितने लोगों ने पकड़ा था तो उसको चैनलाइज करें उस वक्त वो राइट टाइम होता है कि आप में जो इनरजी पैदा हुई है नेगिटिव एनरजी उसको पॉजिटिव कर दे ये बड़ी दिल्चस्प इसकी बैकड़ाउंड है कि कजामत जो है वो एक खास अमल को कहते हैं अरबों के हाँ पानी का चुके बहुत ज्यादा प्राब्लम होता था तो जब वो कुएं बनाते तो उन कुएं के नीचे से उसके चैनल्स भी बनाते हैं कि अगर कभी ये ज्यादा भरके पानी उपर आई जाए तो वो जाया होने की बजाए इदर उदर दूसरी जगों पे चला जाए ये अमल जब करेंगे तो एक्चली इसको काजिम कहते हैं ये गुसा पिना अरबी में इसको कहता है इसको नहीं कहतें आपको एक एंगर क्रिएट हुआ है और आप अपने आप में यू जबर सबर करके बैठबेटगे तो सबर के मतलब भी हम वही लेते हैं जो हम अर्दू में लेते हैं जबकि अरबी में इसका मतनब कुछ और है तो इसलिए गुसे को कंट्रोल करना एमोशन्स को कंट्रोल करना एंगर मैनेशमेंट में सबसे ज़्यादा जरूरी है चुकि एंगर जो है वो एक नेगटिव एमोशन है और बुरी तरह से मसाइल लेकर आता है मैं पाकिस्तान की प्रीजन्स अकेडमी एक ही है जिसमें इस्पी, डिस्पी और इंस्पेक्टर्स को तेहरी करवाई जाती है मैं जब यहाँ पहली दफ़ा ट्रेनिंग के लिए गया तो मैंने उनसे इस काहश का इज़ार किया कि मैं कैदियों से मिलना चाहता हूँ खास तोर पे वो कैदी जो कतल और लड़ाई जगड़ों के केस में आई हुए है उन में से अक्सरियत ने जो कुछ बताया उसका फुलासा ये है कि फलान ने जी मुझे गाली दी ती तो बस मुझसे कंट्रोल नहीं हुआ रिस्पॉंड करें जब आप रिस्पॉंड करते हैं तो वो प्रोएक्टिव अप्रोच होती है वो आपको नुकसान से बचा लेती है बीशिप जी अगला सवाल कौन करना चाहेंगे मेरा नाम नाजिम खान है मेरा क्वेस्टन यह है कि महबत भी एक एक एहसास है इसको हम किस तरह एक्सप्रेस कर सकते हैं और हमारे मौशरे में इसको नेगटिव लिया जाता है अक्सर तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे अंगर मोस्ट नेगटिव हामफुल एमोशन है इसी तरह लव जो है वो मोस्ट पॉजिटिव एमोशन है अब इसकी मैनेजमेंट कैसे करनी है देखें जैसे ही लव का कॉंसेप्ट आता है तो हमारे हाँ वो बहुत ज़्यादा नेरो होके चला जाता है एक और अरत और मर्द एक लड़की और लड़के के दरमयान जो तानुक है उसको महबबब कहा जाता है महबबब जो है इमोशन की जुमान में देखें तो ये बड़ी बसीट आम है अल्ला कहता है मैं महबबब हूँ और महबबब का जजबबा अगर इनसान की जिन्दगी से निकल जाये तो हमारे तमाम रिश्टे तबाह हो जाया है रह नी सकते हैं लेकिन जब हम इसको नेरो करके वहां लाते हैं तो फिर वो सुसाइटी जो है वो उसको किसी और तरह से देखती है बतौरे जजबा ये बहतरीन जजबा है ये ना हो तो इनसान जिन्दगी नहीं रह सकता लेकिन उसको जब हम बहुत नेरो करके औरत और मर्द के दर्मयान और बदकिसमती से वो भी जायज नहीं नाजायज तालुक ज़्यादा होता और फिर उसके बाद जो उसके नतायज आते हैं वो भी खराब है जैसे वो जी लाव मैरेज़िस उसने की थी इसलिए उसके जिन्दगी खराब हो गई तो वो बड़ी दिल्चस्ट दास्तान है वो भी चुके मेरा सबजेक्ट है आगे रिलेशन मिशिप मैनेजमेंट में उसका जिकर जरा तफसील से करूंगा तो ये एक ऐसा एमोशन है जो इनसान की बुन्यादी तरीन जरूरतों मेंसे है महबत का जजबा जिस इनसान को नहीं मिलता उसकी जिन्दगी मेंसे बैलनस आउट हो जाता है खत्म हो जाता है देखें गाड़ी जितनी मर्जी अच्छी हो अगर उसके पही एलाइनमेंट में ना हो बैलनस ठीक ना हो तो आप उसकी राइड को एंजॉई नहीं कर सकते इसी तरह जिन्दगी की गाड़ी जो है इसमें अगर महबत का इमोशन जजबा निकल जाए तो फिर आपकी जिन्दगी जो है वो आसान में बहुत मुश्किल हो जाती है बेश्यक जी अगला सवाल कौन करना चाहेंगे मेरा नाम मुमिन है और मैं पंजाबी निवरस्टी से पढ़ रही हूँ मेरा आप से इस सवाल है कि हाव डू वी रिकॉवर फ्रम फेलियर हम लोग हार से कैसे बाहर निकल सकते हैं आपको जो चीज सबसे पहले बाहर निकालती है वो आपका अपना आप है हमारी नाकामियों के पीछे बहुत बड़ी वज़ा हम खुद होते हैं मेरा शमार भी तो मेरे दुश्मनों में है मैं खुद भी हूँ अपने आपके पीछे पड़ा हुआ तो हम अपनी नाकामियों की एक बड़ी वज़ा पता क्यूं होते हैं हम इंटर्वियों देने जा रहे हैं हम पेपर देने जा रहे हैं हम किसी से कोई खास मुलाकात के लिए जा रहे हैं पता नहीं क्या बनेगा वो पता नहीं क्या पूछ लेंगे त्यारी तो मेरी ठीक नहीं है और अगर नौकरी के लिए जा रहे हैं तो सिफारिश पे उन्होंने पहले ही रख लिए होंगे ये तो ऐसी एक फार्मैलिटी है जब आप इन सोचों के साथ जाते हैं तो फिर याद रखें ये कैसे मुम्किन है तो जो मैंने अनलपी की आपसे पहले भी बात की थी कि हमारे ब्रेन में एक्शली नियूरो पाथवेज बनते हैं जो कुछ हम सोचते हैं हमारे साथ वही होने लगता है तो ये फेलियर जो है ये आप सबसे पहले और सबसे आखरी जिम्मेदार आप खुद दोंगे क्योंकर याद रखें किसी काम में जब हम खुद अपने आपको खुद अपने आपको जिम्मेदार ठहराते हैं किसी गलती का तो फिर उसका इलाज भी असान हो जाता है और हम वाकई इलाज करते हैं लेकिन जहां हम अपने फेलियर का जिम्मेदार किसी दूसरे को ठहराते हैं तो फिर तो हम अपनी सारी गल्पी उसके सर डाल देते हैं फिर हम अपनी इसलाह नहीं करते परवीन शाकिर को लोग सिर्फ एक शायरा के तौर पे जानते हैं वो बहुत अच्छी फिजिक्स की एक्सपर्ट थी साइकालोजी की थी बियालोजी की थी उसकी शायरी को कभी मेरी नजर से पढ़ें एक बड़ा उफका मशूर शेयर है मैंने इस शिद्ध से तुझे पाने की खाहिश की है काइनात के हर जर्रे ने मुझे तुझ से मिलाने की साज़श की है जिसने फिजिक्स एडवांस लेवल पे पड़ी है और उसने उसमें तखस्स किया है स्पेशलाइजेशन की है इनरजी के कॉनसेप्ट में उसको पर वीन चाकर समझ आएगी कि जब हम अपनी सोच में बड़ी शिदत पैदा कर लेते हैं कि मुझे हर हाल में ये करना ही करना है इसके लावा कोई दूसरा वे ही नहीं है तो पूरी की पूरी काइनात आपके उस समल में आपकी मददगार बन जाती है उसके एक चोटी सी आपको मैं मिफाल देता हूँ आपकं कभी कहते हैं कि हम यार अभी आपको यादी कर रहे थे मैंने अभी आपके बारे में सोचा ही था कि तुम आ गयो वो अभी नहीं सोचा होता वो आपके नियूरो पाथ वेज में पता नहीं कब से ट्रेवल कर रहा होता है वहां जाके वो आपका औरा मैच कर जाता है उससे जैसे आप एक अंधेरे कमरे में हैं और आप हाथ दिवारों पे मार रहे हैं और चानक स्विच पे हाथ लगके वो जल जाता है तो अपनी सोच को जब मस्बत बना लेंगे तो फिर कामजाबी आपका हर नाकामी कामजाबी की बेहतरी सीड़ी आपके लिए बनेगी मेरी जिन्दगी में जितनी असानी कामजाबी हैं मेरे अनदर नई अनरजी पेदा हो गई और वो उस पे मैंने शुकर किया कि अगर मेरे साथ ये ना होता तो मैं ये ना कर पाता बहुत शुक्रिया पुफेसर साब आपका इसी के साथ ही हमारे प्रोग्रम का वक्त खतम हुआ चाहता है उमीद है कि जजबात के बारे में बहुत अच्छे से जान चुकी होंगे और ना सिर्फ अपने बलके दूसरों के भी जजबात का बहुत ख्याल रखेंगे अपनी मेजबान सुहरा साजित को दीजिए इजासत प्रोग्राम के बारे में अपनी कीमती राय से हमें जरूर आगा करते रहे देखते रहे डिसकावर इसलाम अल्ला निगेबान